भारत जल्द ही इतिहांस रचने वाला है पछली बार असफल हुए चंद्रियान 2 से सीख लेकर भारत ने बनाया है पहले से जादा बैतरीन स्पेस क्राफ्ट जो चंद्रियान 3 मिशन के तहट चांद को अपनी मुठी में कर लेगा जियां दोस्तो 14 जुलाई 2023 के दिन दोपहर 2 बचकर 35 मिनट के वक्त चंद्रियान 3 चंद्रमा के लिए रवाना हो गया है और इस बार का चंद्रियान मिशन पूरी दुनिया को ये दिखाने के लिए तैयार है कि भारत स्पेस रिसोर्च के फिल्ड में भी पूरी दुनिया से आगे है और आज हम आपको चंद्रियान 3 मिशन की लाँचिंग, चांद की सता पर लैंडिंग, बजट, लाँच रूट और स्पेस क्राफ्ट में किये गए बदलाओं से लेकर इसके मुख्य मिशन की पूरी चान कारी देंगे ताकि आप भी इसरों के इस खास मिशन का हिस्सा बन सके तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा साथियो आज तक सिर्फ अमारे का रशिया और चाइना जैसे तीन देशों को ही चांद पर अपना स्पेस क्राफ्ट उतारने में सफलता मिली है और चंद्रियान तीन मिशन सफल होते ही भारत दुनिया का वो चौथा देश बन जाएगा जिसने चांद पर जीत हासल की है आज से करीब चार साल पहले 22 माई 2019 के दिन भारत ने चंद्रियान दो को चांद पर भेजने की कोशिश की थी और इस दोरान पीम नरिंद्र मोदी भी इसरो के बैंगलूरू वाले हेड आफिस पहुच गए थे और पूरा देश यही आस लगाए बैठा था कि चंद्रियान दो मिशन सफल हो जाएगा मिशन के शुरवात में सब कुछ सही चल रहा था और साथ सेतंबर के दिन चंद्रियान दो चंद्रमा की सता पर उतरने ही वाला था कि तबी चंद्रमा की सता से सिर्फ दो किलोमेटर की उचाई पर विक्रम लेंडर से हमारा संपर्क तूट गया और हम चान पर लेंडिंग करने में असफल हो गए थे मिशन में मिले इस असफलता से इसरो के चीफ के सिवन काफी जादा भावुखो गए थे तब ही प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने उन्हें गले लगा कर सांत बना दी थी जिसके बाद प्रेस मीट में पी एम मोदी ने कहा था कि हम यहां रुकेंगे नहीं बलकि इस से सबक लेकर आके बढ़ेंगे क्योंकि विग्यान यानी प्रयास और प्रयास और प्रयास प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की कही इस बात को आधार बना कर इसरों ने फिर से चंद्रियान तीन को चांद पर भेजने के सपने बुनना शुरू कर दिया था में बड़ी चुनावती होती है और जानकारी के लिए बता दें कि अमरका अपने सभी चांद मिशन में से कुल 26 बार फेल हो जुका है जबकि रश्या को 14 बार फेलियर का सामना करना पड़ा था लेकिन भारत ने तो अपनी पिछलिया सफलता से इतनी बारीकी से सीख ली कि इस कि हम इस से सीख लेकर आगे बढ़े हैं आगे उन्होंने कहा कि सफलता मिलने का ये मतलब बिलकुल नहीं कि हम कोशिश करना ही बंद कर दें चंद्रियान तीन मिशन से भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और इस बार हमें देहांस रच देंगे साथियो 14 जुलाई के दिन दोपहर के 2 बज कर 35 मिनिट पर इस रो आंधर प्रदेश के स्री हरी कोटा इस्तित अपने सतीश धवन स्पेस सेंटर से अपने चंद्रियान तीन को लॉंच कर दिया है इस रो के मताबिक चंद्रियान 3 को उसी रास्ते से चांद भिजा जाएगा जो चंद्रियान 2 का था साथी इसे चांद के दक्षणी दुरू पर ही उतारा जाएगा जहांपर चंद्रियान 2 को उतारा जाने वाला था यानि हम यूँ कह सकते हैं कि चंद्रियान 3 अपने पिछले साथी चंद्रियान 2 का बचा हुआ मिशन पूरा करेगा हला कि दोस्तों चंद्रियान 3 में कई बदलाब किये गए हैं जैसे कि इस बार स्पेस्क्राफ्ट में कोई और्बिटर नहीं है बलके इस वक्त हम एक प्रपल्शन मोड्यूल का इस्तिमाल कर रहे हैं जो चंद्रियान 3 के लेंडर और रोवर को चांद के और्बिट तक ले जाएगा जहाए से चंद्रियान 2 के उस और्बिटर से कनेक्ट किया जाएगा जो पिछले चार सालों से चांद के चक कर काट रहा है इसरों के इस मून मिशन के मुख्य तीन लक्षे हैं जिसमें पहला है चंद्रियान 3 के लेंडर को चांद पर एक सौफ्ट लेंडिंग करवाना दूसरा है इसके रोवर को चांद की सता पर चलाना और तीसरा चांद पर कुछ जरूरी scientific research करना आएए अब एक ही करके इन तीनों के बारे में विस्तार से जानते हैं सबसे पहले बात करें लेंडिंग की तो किसी भी spacecraft की दो तरह से लेंडिंग होती है hard और soft जिसमें से hard लेंडिंग में कोई भी spacecraft अंतरक्ष में मौजोद ग्रह और उपक्रह पर तेजी से लेंडिंग करता है जिससे सता से ठकरा कर उसके crash होने के chances बढ़ जाते हैं hard लेंडिंग के दौरान जादा तर मामलों में spacecraft से हमारा संपर तूट जाता है या फिर वो एक जगा पढ़े रहते हैं और यहीं दिक्कत चंद्रियान दो के विक्रम लेंडर के साथ भी होई थी अब कोई भी space agency अपने spacecraft की hard लेंडिंग नहीं करवाना चाहती लेकिन कई बार तकनीकी दिक्कतों की वज़ा से ऐसी लेंडिंग हो जाती है और जादा तर मामलों में mission fail हो जाता है दूसी तरफ soft landing में कोई भी spacecraft ग्रह और उपक्रह पर बिलकुल धीरे धीरे उतरता है जिससे उसके damage होने के chances कम हो जाते हैं और चंद्रियान तीन के lander विक्रम को भी इस बार soft landing के लिए तयार किया गया है जिससे इसके parts damage नहीं होंगे और ये अपना mission पूरा करके फिर से उडान भरकर orbiter से आकर जोड़ जाएगा दूसरे लक्षियानी की rover को चांद की सता पर चलाने की बात करें तो इसके rover का नाम प्रग्यान रखा गया है जिसे landing के बाद चांद की सता पर उतार दिया जाएगा इस rover में कई सारे navigation camera, energy के लिए solar panel और communication के लिए antenna लगाए गये हैं और इसका वजन करीब 27 kg है ये चांद के सता की data collect करके lander को भेजेगा और lander इस data को और्बिटर को भेजेगा जहां से ये data ISRO के ground research center पर पहुँचे की अब इस mission के तीसरे लक्ष यानि research की बात करें तो चंदरमा तीन का lander चांद के उस दक्षणी दुरूब पर land करेगा जहां आज तक कोई space craft नहीं गया यहां पर lander और rover मिलकर चांद के दापमान की जाँच करेंगे चांद पर होने वाली भुकम पिये घटनाओं की जाँच करेंगे साथी ये चांद के वादाबरण में गैस और प्लाजमा की जाँच भी करेंगे इसके अलाबा कई secret scientific research भी किये जाएंगे कुल मिलाकर इस mission से इसरो चांद की वो data collect करेगा जो चांद पर मानववस्ती बसाने की कोशिश को एक और कदम आगे ले जाए साथी हो चंद्रियान तीन कालेंडर चांद पर एक lunar दिन तक रहेगा जो की धर्ती पर 14 दिनों के बराबर होता है जिसके बाद ये फिर से उडान भरकर और्बिटर के पास आ जाएगा इस mission का बजट 615 करोड बताय जा रहा है पहली बार सुनने में तो ये बजट आपको ज़्यादा लग सकता है लेकिन बता दे कि ये बजट पिछले दिनों रिलीज हुई फिल्म आदी परुश के 700 करोड के बजट से भी कम है और इतने कम बजट में चांद पर जाकर इतने बड़े mission को अंजाम देना वाकई में खावले तारीफ होगा बता दे कि चंद्रियान तीन स्पेसक्राफ्ट का कुलवजन 4900 किलोग्राम है जिसमें से प्रपल्शन मोड्यूल 2148 किलोग्राम और लेंडर मोड्यूल 1752 किलोग्राम है आईए दोस्तों अब जानते हैं कि चंद्रियान तीन धर्थी से लेकर चांद का सफर कैसे पूरा करेगा तो चंद्रियान तीन के स्पेसक्राफ्ट को रॉकेट से जोड़कर इस रो ने अपने LVM-3 लांच विकल से जोड़ दिया और ये mission LVM-3 के ignition से शुरू हो गया फिर उपर पहुँचने पर इसके अगल बगल लगे S-200 रॉकेट अलग हो गये और आगे चलकर पेलोड को कवर करने वाले को खोल कर भी अलग कर दिया जाएगा रॉकेट का दूसरा चड़न भी अंतरक्ष में आके पहुच कर main spacecraft से अलग हो जाएगा जिसके बाद तीसरे चड़न में cryogenic engine चालो कर दिया जाएगा जो चंद्रियान 3 को चान तक ले जाएगा फिर ये spacecraft धर्ती के कई चक्कर लगाते हुए प्रतवी से दूर होता चला जाएगा और एक elliptical orbit में चान को अप्रोच करेगा और कुछ देर बाद प्रतवी के गुर्त्वाकर्शन के दायरे से बाहर होकर चंद्रमा के परिक्रमा पत पर प्रवीश कर लेगा चान्द के और्विटर में पहुंचते ही लेंडर को propulsion module से अलग करके चान्द की सता की ओर भीज दिया जाएगा और सता के नजदीक पहुंचते ही इसके thrusters on कर दे जाएंगे ताकि इसके रफ़तार को कम किया जा सके और ये चान्द की सता पर soft landing कर सके ये लेंडिंग 23 या 24 अगस्त के दिन की अरवाई जाएगी दोस्तों आप मेंसे कई लोग होंगे जो चंद्रियान 3 के launch को live भी देख चुके होंगे उनके लिए इसरो ने एक website जारी की थी और उस पर registration भी किया जा जाकर आपने live launch को देख लिया होगा अगर आपने नहीं देखा तो आईए हम कुछ आपको दिखाते हैं तो दोस्तों अगर आप भी हमारी तरह यही चाहते हैं कि चंद्रियान 3 मिशन में भारत को आपार सफलता प्राप्त हो तो comment box में इस रोग को अपने दुआएं जरूर देना साथ ही वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और इस मिशन से जुड़ी पलपल की जानकारी बात है रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी जरूर दबा दीजेगा धन्यवाद